चलो भाई, नजर आ रहा है जी। अब सुनिए जरा मैं क्या कर रहा हूं। मैं आपके सामने जरा लिखना शुरू करो इसको। Following are the transactions following are the transactions performed by Baku traders during the month of during the month of April 2020। ठीक है, अब इस तरह से एक टेबल बनाएंगे। पहला कॉलम ट्रांजैक्शंस, पहला कॉलम आया ट्रांजैक्शन, दूसरा कॉलम आया एसेट्स, फिर अगला कॉलम आया लायबिलिटीज, लायबिलिटीज के बाद नेक्स्ट कॉलम आया कैपिटल।
ठीक है। अच्छा, इस तरह का सवाल पुराने लोग कर चुके हैं, लेकिन करना क्या है ये असल है। कर तो चुके हैं, लेकिन सर आप करवाना क्या चाह रहे हैं, जरा ये सुनिएगा मेरी बात तवज्जो से। आइए जरा इसको हम करना शुरू करें। पहला ट्रांजैक्शन, ओनर स्टार्ट बिजनेस। चलो लिखते जाओ। बोलो भाई, नए बच्चे मेरे साथ हैं, मेरे नए स्टूडेंट मेरे साथ हैं, मेरे नए स्टूडेंट मेरे साथ हैं। अंशरा, अनुषा, अजरा, बेटा मैसेज करो, बेटा मैसेज करो, शाबाश, साथ हैं सारे। चलिए जरा देखिए, इसको इसी तरह से कॉपी करेंगे। मरियम बेटा, बिनेश, हमाद, आबान, इस्माइल, साथ कॉपी करो। रिक्वायरमेंट चेंज करूंगा बेटा इसकी मैं। पहला ट्रांजैक्शन ओनर, ये क्या हो गया, owner start business, owner start business. Font size बड़ा करो यार। By investing cash rupees 500,000। अब ये मैंने अकाउंट लिखे कैश, फिर लिखा अकाउंट रिसीवेबल, फिर लिखा सप्लाईज, फिर लिखा मशीनरी। ठीक, इधर लिखा पेबल, और कैपिटल तो कैपिटल ही होता है।
ठीक है, अब एक बात बताओ, ये जो ओनर ने पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं, याद रखना बिजनेस जितनी ट्रांजैक्शन करता है हर ट्रांजैक्शन के, बोलो भाई, बिजनेस जितनी ट्रांजैक्शन परफॉर्म करता है हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट होते हैं, एक डेबिट दूसरा क्रेडिट होता है, है ना भाई, एक डेबिट दूसरा क्रेडिट होता है। बताओ जब ओनर बिजनेस में कैश इन्वेस्ट करेगा तो बिजनेस में कैश वाला एसेट बढ़ेगा, शाबाश, बिल्कुल सर बढ़ जाएगा। कितने से? बिजनेस में कैश वाला एसेट पाँच लाख से बढ़ जाएगा। कितने से बढ़ जाएगा बोलिए जल्दी सर। बिजनेस में पाँच लाख वाला एसेट बढ़ा, बिजनेस में कैश वाला एसेट बढ़ा, और इस एसेट को लाने की वजह से ओनर का कैपिटल भी बढ़ जाएगा। बोलो अग्रीड। तो अगर मैं इसे इक्वेशन की तरह लिखूं, तो मैं अगर इसे इक्वेशन की तरह लिखूं तो इक्वेशन ऐसे ही होती है ना, इक्वेशन ऐसे ही होती है ना सर, कैसे होती है ये देखिए सर आप, इक्वेशन ऐसे होती है sir, assets equals to equals to liabilities plus plus capital. Sir ये इक्वेशन ऐसे ही होती है, बिल्कुल ऐसे ही होती है, आपने हमें बताया हुआ है, बिल्कुल हूबहू ऐसे ही है, इक्वेशन ऐसे ही होती है। एसेट बराबर होते हैं किसके, लायबिलिटीज प्लस कैपिटल के। तो जितने के एसेट इन्वेस्ट हुए ठीक उसी रकम से कैपिटल भी बढ़ गया, इक्वेशन हो गई बराबर, इक्वेशन हो गई बराबर। अगला transaction, bought machinery on bought machinery for cash rupees for cash rupees कितना? Let's say forty six thousand. अब सुनना मेरी बात, क्या खरीदा है जल्दी बोलो, क्या खरीदा है जल्दी बोलो, क्या खरीदा है जल्दी बोलो। Machinery, machinery by nature asset है सर, कैसे पता चले? हर वो चीज हमारा एसेट है which are expected to provide future economic benefit. हर वो चीज हमारा एसेट है which are expected to provide future economic benefit. हर वो चीज हमारा एसेट है जो आने वाले कल में हमें फायदा दे। हमने क्या परचेज किया सर? आपने, आपने मशीनरी परचेज की, जल्दी बोलो क्या परचेज किया, बोलो। <clears throat> मशीनरी परचेज की, तो जितने की मशीनरी परचेज की कैश पर, उतने से कैश वाला एसेट बोलो क्या होगा, बोलो उतने से कैश वाला एसेट क्या होगा सर? उतने से कैश वाला एसेट कम होगा, तो अकाउंट उसे क्या करते हो? ACCOUNTING में जो चीज कम होती है उसे क्या करते हो सर? हम उसे करते हैं, मैं अकाउंट का नेचर भी लिख रहा हूं, ठीक है, आपकी, आपकी आसानी के लिए मैं अकाउंट का नेचर भी लिख रहा हूं, ठीक है। पहली वाली एंट्री में क्या डेबिट हुआ, क्या क्रेडिट हुआ सर? पहली वाली एंट्री में कैश डेबिट हुआ, कैपिटल क्रेडिट हुआ, क्योंकि बिजनेस में पैसा आया, पैसा आने की वजह से कैश वाला एसेट बढ़ा और कैपिटल क्या हो गया बेटा? क्रेडिट हो गया। दूसरी वाली ट्रांजैक्शन में क्या खरीदा? मशीनरी खरीदी। मशीनरी खरीदने की वजह से क्या हुआ? बोलो मशीनरी खरीदने की वजह से क्या हुआ सर? कैश वाला एसेट कम हुआ, तो हम कैश को क्या करेंगे बेटा? हम कैश को करेंगे क्रेडिट। ये रूल है भाई, याद रखें, पुराने वालों को तो पता है, नए वालों के लिए आसानी कर रहे हैं, लिख के दे रहे हैं ताकि उनको लेजर बनाने में आसानी हो। बताओ, ये तो क्रेडिट हो गया सर, डेबिट क्या होगा सर? फोर्टी सिक्स थाउजेंड से, फोर्टी सिक्स थाउजेंड से जो चीज माइनस होगी मैं उसे ब्रैकेट में लिखूंगा, जो चीज माइनस होगी मैं उसे ब्रैकेट में लिखूंगा, और जो चीज प्लस होगी मैं उसको नॉर्मली लिखूंगा। सर हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट होंगे, एक डेबिट दूसरा क्रेडिट होगा, एक डेबिट दूसरा क्रेडिट होगा सर। अगली ट्रांजैक्शन जल्दी देखो, तीसरे नंबर की ट्रांजैक्शन कॉपी कर रहे हो साथ, कॉपी कर रहे हो साथ।
चलिए आ गया ये तीसरी ट्रांजैक्शन। तीसरी ट्रांजैक्शन करना क्या है ये मैं बाद में बताऊंगा, करना क्या है ये मैं बाद में बताऊंगा। पुराने लोग तो उनके लिए मुश्किल नहीं होगी, नए लोगों के लिए है, थोड़ा मैं आसान करके कर रहा हूं। Bought supplies on credit rupees 5000। क्या खरीदा सर? सप्लाईज खरीदा है। किस पर खरीदा बोलो, किस पर खरीदा बोलो, कैश पर खरीदा या क्रेडिट पर? सर बताइए, कैश पर खरीदा या क्रेडिट पर? सर हमने ऑन अकाउंट उधार पे खरीदा, इसका मतलब अब तक पैसे नहीं दिए, लेकिन सप्लाईज खरीद ली। जैसे ही सप्लाईज खरीदूंगा सप्लाईज वाला एसेट बढ़ेगा, लेकिन चूंकि अब तक पैसे नहीं दिए, सर आपको कैसे पता चला कि पैसे नहीं दिए? बेटा जी ऑन क्रेडिट लिखा हुआ है, ऑन अकाउंट लिखा हुआ है, उधार पर लिखा हुआ है, वाजे तौर पे बोलो लिखा हुआ है, यस सर ऑन अकाउंट लिखा हुआ है। तो भाई जो ऑन अकाउंट लिख दिया तो ये बात तय हो गई कि हमने उधार पर खरीदा है, अब तक हमने पैसे नहीं दिए हैं, अब तक हमने पैसे नहीं दिए, तो सप्लाईज वाला एसेट तो 5000 से आ गया अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ एसेट बढ़ता है तो उसे हम डेबिट साइड पर लिखते हैं, एसेट बढ़ता है तो हम उसे डेबिट साइड पर लिखते हैं, ठीक सर। एसेट बढ़ता है तो हम उसे डेबिट साइड पे लिखते हैं। हम इक्विपमेंट आप सप्लाईज को डेबिट करेंगे, लेकिन चूंकि अब तक हमने पैसे नहीं दिए हैं, बोलो भाई अब तक हमने पैसे नहीं दिए तो हमारी लायबिलिटी बढ़ेगी। और बोलो लायबिलिटी बढ़ती है तो किस साइड पे आती है सर? लायबिलिटी बढ़ती है तो बोलो भाई बोलो, लायबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट साइड पे आती है सर। ठीक हो गया। अब ये रूल इंशाल्लाह मैं कल, कल या परसों में अपने नए बच्चों की एक्स्ट्रा क्लास ले लूंगा, तब हम और बेहतर हो जाएंगे। फिर ये चीजें तुम लोगों को दोबारा से करवाऊंगा, फिर ये चीजें तुम लोगों को दोबारा से करवाऊंगा इंशाल्लाह, परेशान बिल्कुल नहीं होना। आगे चलो, अगला ट्रांजैक्शन, तुम लोग मेरे साथ हो ना? बाकू, बाकू ट्रेडर्स, बाकू ट्रेडर, सवाल खतरनाक खौफनाक, बाकू, बाकू वैसे जगह है, ठीक है, बाकू ट्रेडर्स हैं। अगला ट्रांजैक्शन हुआ, अगला ट्रांजैक्शन सुन लो मेरी बात क्या है, सुनिएगा मेरी बात।
Sold old machine on credit. क्या किया सर? सोल्ड और ओल्ड मशीन ऑन क्रेडिट। पुरानी मशीन थी कोई, उसे उधार पर बेच दिया। पुरानी मशीन थी कोई, उसे उधार पर बेच दिया। सोलह हजार रुपए से उसे उधार पर बेच दिया। जब मैं पुरानी मशीन बेच रहा हूं उधार पे, बताओ मशीन जितने की भी थी, जरा बताओगे कितने की मशीन थी? फोर्टी सिक्स थाउजेंड की मशीन थी, सोलह हजार की बेच दी। मशीन बेचूंगा तो मशीन बढ़ेगा या कम होगा? मशीन एसेट था, बड़ा था तो डेबिट, आज कम होगा तो हम उसे क्या करेंगे? क्रेडिट करेंगे। लेकिन उधार पर बेच रहा हूं, उधार पर, बोलो पैसे मिल गया लेने हैं, बोलो पैसे मिल गया लेने हैं, शाबाश शाबान। अकाउंट रिसीवेबल वाला एसेट बढ़ेगा। सर पैसे मिले नहीं हैं, हमें पैसे लेने हैं, हम अपने पैसे नहीं छोड़ेंगे, हमें तो पैसा अपने कस्टमर से, अपने क्लाइंट से लेना है, क्योंकि उसने हमें क्रेडिट पर, हाँ शाबाश, हमने उसे क्रेडिट पर बेचा है। तो सर ये, ये आ गया सर, डेबिट किया। अब बताओ मशीन बढ़ेगी या कम होगी? जब खरीदी थी तो बढ़ी थी, आज बेच रहा हूं सर, आज मशीन को बेच रहा हूं सर, तो मशीन क्या हो जाएगी? मशीन क्या हो जाएगी बोलिए? मशीन कम हो जाएगी सर। कितने से? सोलह हजार रुपए से मशीन की वैल्यू कम हो जाएगी सर। सोलह हजार रुपए से मशीन की वैल्यू कम हो जाएगी सर। मशीन बड़ी थी तो डेबिट, आज कम होगी तो क्रेडिट हो जाएगी। हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट, एक डेबिट दूसरा क्रेडिट। नोटिस करते जाओ, एक डेबिट दूसरा credit, debit credit must be equal. आगे बढ़ूं, अगला ट्रांजैक्शन आया सर पांचवें नंबर पे, पांचवें नंबर पे अगला ट्रांजैक्शन आया पेमेंट मेड टू, ये इसको ऐसे कर लेता हूं, आसान कर दे, payment of accounts payable rupees Payment of accounts payable rupees thirty five hundred, पैंतीस सौ रुपए का पेबल पे कर दिया सर, तीन हजार पांच सौ रुपए का पेबल कर दिया, पेमेंट कर दी उसकी। बोलो जल्दी बोलो, पेबल मेरी लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी पहले उधार पे लिया था तो लाइबिलिटी बढ़ के क्रेडिट होती, आज पैसे दे रहा हूं, आज पैसे दे रहा हूं तो मेरा पैसा, मेरा कैश भी कम होगा और मेरी लाइबिलिटी भी कम हो जाएगी। बोलो मानते हो मेरी बात को? कैश कितने से कम होगा सर? तीन हजार पांच सौ से कम होगा। कैश बढ़ता है तो डेबिट कम होगा तो credit, C R credit record बनेगा। चलो आगे, कम क्या होगा सर? लाइबिलिटी कम होगी, लाइबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट कम होगी पैंतीस सौ से, तो क्या हो जाएगी बोलो, क्या हो जाएगी बोलो सर? ये डेबिट हो जाएगी। डन हो गया। हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट, हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट। बोलो बेटा, एक डेबिट दूसरा क्रेडिट, है ना भाई? ऐसा ही है अंशरा, ऐसा ही है, ऐसा ही है अजरा, ऐसा ही है ना मरियम। हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट बन रहा है, एक डेबिट हो रहा है दूसरा क्रेडिट हो रहा है। डेबिट क्रेडिट, डेबिट क्रेडिट, जी सर डेबिट क्रेडिट बराबर होगा। छठा ट्रांजैक्शन, छठा ट्रांजैक्शन क्या है सर? छठा transaction collection of accounts, accounts receivable rupees, rupees nine thousand, नौ हजार का रिसीवेबल कलेक्ट कर लिया सर। बताओ जब रिसीवेबल कलेक्ट करूंगा तो मेरे पास पैसे आएंगे या मेरे पास से पैसे जाएंगे? जल्दी बोलो, जब रिसीवेबल कलेक्ट, जब बोलो भाई, जब रिसीवेबल कलेक्ट होगा तो पैसे आएंगे या जाएंगे? बोलो रिसीवेबल कलेक्ट होगा तो पैसे आएंगे। कैश वाला एसेट बढ़ गया, कैश वाला एसेट बढ़ गया कितने से? नौ हजार रुपयों से। एसेट बढ़ता है तो किस साइड पे आएगा सर? डेबिट साइड पे आएगा, ठीक। और रिसीवेबल वाला एसेट, बोलो भाई रिसीवेबल वाला एसेट बढ़ा या कम हुआ? वो सर डेफिनेटली कम हो गया, क्योंकि कलेक्शन हो गई, क्योंकि कलेक्शन हो गई सर, सर कलेक्शन हो गई, तो कलेक्शन होने की वजह से रिसीवेबल वाला एसेट बोलिए बेटा कम हो गया। तो जो कम हुआ तो उसको ब्रैकेट में लिखा सर ने ताकि माइनस करके दिखा सके ना कि माइनस हो रहा है, बड़ा था तो डेबिट कम होगा तो क्रेडिट होगा, ठीक हो गया। हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट। अच्छा जो क्रेडिट हो रहा है ना, मशीनरी कम हो गई थी, माइनस करेंगे, वैसे माइनस माइनस चलो माइनस में लिख दे रहा हूँ, वैसे माइनस की जरूरत नहीं होती, माइनस कर दियो, कर दियो, कैश माइनस हो गया, हो गया, हो गया, डेबिट।
हाँ ये माइनस हुआ था। तो जो जो माइनस हो रहे हैं मैं उनको, जो कम हो रहे हैं मैं उनको माइनस के साइन से शो कर रहा हूँ, ठीक है। आगे आगे सातवीं एंट्री, बस ये आखिरी एंट्री है, फिर इसके बाद मैं रिक्वायरमेंट लिखूंगा। तुम नोटिस कर रहे हो हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट हैं, हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट हैं, एक डेबिट हो रहा है दूसरा क्रेडिट हो रहा है। Debit credit must be equal हो रहा है ना बेटा, debit credit must be equal. ये मैं लाइनें इसलिए लगा रहा हूं ताकि सेपरेट हो जाए हर एंट्री दूसरे से। हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट, एक डेबिट हो रहा है दूसरा क्रेडिट हो रहा है। Debit credit must be equal, ठीक हो गया। Debit credit must be equal. चलो आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। अगला transaction, owner made an additional investment by investing supplies rupees 10,000। भाई बोलो ओनर ने क्या किया? एडिशनल इन्वेस्टमेंट किया। क्या एडिशनल इन्वेस्ट किया? वो सर सप्लाईज लेके आ गया, सप्लाईज ले आया मजीद, तो सप्लाईज वाला एसेट बढ़ गया, सप्लाई वाला एसेट बढ़ गया ना, सप्लाई वाला एसेट बढ़ गया। सर कितने की सप्लाईज लाया है? 10,000। सप्लाईज एसेट है, बढ़ता है तो डेबिट करेंगे सर, बढ़ता है तो डेबिट करेंगे। ठीक इसी तरीके से और क्या चीज बढ़ गई सर? इन्वेस्टमेंट की वजह से उसका, उसका कैपिटल बढ़ गया सर, कैपिटल बढ़ गया, कैपिटल कितने से बढ़ गया?
सर दस हजार से ही बढ़ गया, एसेट बढ़ता है तो डेबिट, कैपिटल बढ़ता है तो क्रेडिट होगा। अब ये लो, हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट हैं, हर ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट हैं, एक डेबिट है दूसरा क्रेडिट है। अच्छा क्रेडिट का मतलब माइनस नहीं होता, अल्लाह के वास्ते ये मत समझना, डेबिट क्रेडिट प्लस माइनस नहीं है, तो अकाउंट बैलेंसेस है, ये तो अकाउंट बैलेंसेस है भाई, अकाउंट बैलेंसेस है, डेबिट क्रेडिट अकाउंट के बैलेंसेस हैं बेटा, कैपिटल इंक्रीज सप्लाई इंक्रीज। अब जरा बताओ, अगर मैं तुमसे लेजर बनाने बोलूं तो कुल मिलाकर कितने टी अकाउंट बनेंगे? बताओ कितने टी अकाउंट बनेंगे, गिन के बताओ कितने टी अकाउंट बनेंगे। देखें सबसे पहले कौन जवाब देगा। हम्माद ने बोला छह, मरियम ने बोला छह। कैसे बता रहे सर आप ये छह? अबे बेटा कितना आसान है ये, जरा देखना तो मैंने ये ऊपर की चार हेडलाइनों को हाईलाइट करके जिनको मैंने येलो कलर दिया, भाई यही तो टोटल अकाउंट है जिनमें वैल्यू प्लस माइनस हुई है, डेबिट क्रेडिट हुई है, और तो कोई अकाउंट ही नहीं है। इसके अलावा तो और कोई अकाउंट है ही नहीं। बोलो इसके अलावा कोई अकाउंट है? ओ भाई नहीं है सर। करना क्या है सर हमको, हमको करना क्या है, हमको करना क्या है सर, ये बताइए, ये बताए सर करना क्या है। आ जाओ बताता हूं करना क्या है। अब आया रिक्वायर्ड। भाई नमाज ब्रेक एक मिनट रुको यार, मैं सेकंड ईयर वालों को नमाज ब्रेक दे दूं पांच मिनट। फैजान पांच मिनट का नमाज ब्रेक दे दो। बैंकिंग का पीरियड तो छह बजे से शुरू करोगे ना, छह से छह पचास करोगे ना, तो नमाज ब्रेक दो जब तक मैं इनको काम दे दूं ना, इनको काम करेंगे ना ये घर पे होमवर्क दे दूं यार इनको। रिक्वायरमेंट लिख लो, पहली रिक्वायरमेंट पढ़ लो जरा। पहली रिक्वायरमेंट क्या है सर? Prepare प्रिपेयर जर्नल जर्नल, ठीक है। उसके बाद क्या बनाओगे? प्रिपेयर जनरल Journal ledger. पहले क्या करोगे? जर्नल जर्नल बनाओगे, फिर क्या करोगे? जर्नल लेजर बनाओगे, फिर क्या करोगे सर? तीसरा काम Trial Balance कर लोगे? चलो बोलो कर लोगे? ये तो बहुत आसान कर दिया सर ने भाई, कर लोगे? बोलो सवाल कर लोगे? सबसे चाहिए मैसेज, सबसे, हर एक से चाहिए, ट्राई नहीं करना है भाई, करना है, सबका मैसेज चाहिए मुझे अपने पास, हर एक का मैसेज चाहिए। शाबाश, जो मैसेज कर दे वो चला जाए। इंशाल्लाह इंशाल्लाह सबने करना है, सबने करना है। अंशरा, अजरा, इस्माइल, इस्माइल का मैसेज नहीं आया, इस्माइल, आबान, आबान, इस्माइल, सरोज ने कर दिया, भाग गया आबान। आ, आ, ये भाग गए सारे, ऐसे भागते जैसे गधे के सर से सींग। चलो होमवर्क।